इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपको दे दूं दोस्तों कि नेतन्याहू के घर पर दोबारा से हिज़बुल्लाह की तरफ से अटैक किया गया है और इस बार नेतन्याहू के घर के आंगन में आग के गोले गिरते हुए पाए गए हैं। जी हां दोस्तों, नेतन्याहू खुद तो बंकर में छुपे हुए हैं अपने पूरे परिवार के साथ, लेकिन उनका जीना हराम हिज़बुल्लाह की तरफ से लगातार किया जा रहा है और इस कदर किया जा रहा है कि ये उनके घर पर दूसरा सबसे बड़ा अटैक जो है वो देखने को मिल रहा है। इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको साझा कर रही है दोस्तों। भास्कर की रिपोर्ट बता रही है कि नेतन्याहू, जी हां, इजराइल के पीएम नेतन्याहू के घर पर भयंकर तरीके का हमला हुआ है। आंगन में आग लगने के गोले गिरे हैं। एक महीने के भीतर जो है दूसरी बार प्रधानमंत्री नेतन्याहू के घर को निशाना बनाया गया है। कहा जा रहा है कि इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू सीजरिया स्थित घर पर फिर से हमला हुआ है। टाइम्स ऑफ इजराइल के मुताबिक बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री के घर की तरफ दो फ्लेयर्स, आग के गोले दागे गए हैं जो घर के आंगन में गिरता हुआ दिखाई दिया है। इजरायली पुलिस ने इसकी पुष्टि भी कर डाली है। हमला कहां से हुआ है, किसने किया है, फिलहाल इसकी जानकारी नहीं मिली है, लेकिन कहा जा रहा है कि हिज़बुल्लाह अटैक कर रहा है तो हिज़बुल्लाह की तरफ से ही ऐसा कुछ किया गया है। इजरायली सुरक्षा एजेंसी शिनबेट के बयान ने अपने बयान देते हुए कहा है कि इस घटना में किसी भी तरीके के नुकसान की खबर फिलहाल तो नहीं आई है। सिक्योरिटी एजेंसी ने भी ये कहा है कि हमने हमले के वक्त नेतन्याहू और उनके परिवार जो हैं वो घर पर नहीं थे। उन्होंने इस घटना की जांच भी अब शुरू कर दी है। पहली बार जो हिज़बुल्लाह की तरफ से अटैक किया गया था उनके बेडरूम में दोस्तों, तब कहा गया था कि नेतन्याहू अपने परिवार के साथ नहीं थे। इस बार भी कहा जा रहा है कि नेतन्याहू अपने परिवार के साथ नहीं थे। अब नेतन्याहू कहाँ थे, किस जगह पर हैं, ये तो फिलहाल किसी को पता नहीं है। कहा जा रहा है सूत्रों के हवाले से कि वो बंकर में छुपे बैठे हैं, क्योंकि उनको भी अब पता चल गया है कि हिज़बुल्लाह किस कदर और कहां-कहां पर अटैक कर सकता है। खबरों की बात करें दोस्तों तो इससे पहले 19 अक्टूबर को नेतन्याहू के घर पर हिज़बुल्लाह ने हमला किया था। तब एक ड्रोन नेतन्याहू के घर के पास जो है उनके इमारत पर गिरा था। कोई हताहत की खबर तब नहीं आई थी। उस समय भी नेतन्याहू और उनकी पत्नी सारा घर पर मौजूद नहीं थे। इजरायली पीएम के घर पर हुए हमले की अभी सभी राजनीतिक दलों ने निंदा की है। वैसे तो विपक्षी नेता यायर लेपिड और बिन, बेनी गेट्स ने दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। इजरायली रक्षा मंत्री इजराइल कॉट्ज ने सोशल मीडिया पर कहा है कि हद पार कर दी गई है, सुरक्षा एजेंसी तत्काल इस मामले में एक्शन ले। अब सोचिए कि इजराइल की जो सुरक्षा एजेंसी है वो भी अब पूरी तरीके से फेल्योर हो रही है। उनके पास भी कोई इनपुट, कोई खबर नहीं आ रहा है कि कहाँ से क्या हमला हो रहा है। हालांकि इजराइल कहता ये थकता नहीं था कि उनके पास इतना पावर है, इतनी सिक्योरिटी है कि अगर कुछ भी परिंदा भी पर मार ले तो उनको पता चल जाता है। लेकिन अब इजराइल के प्रधानमंत्री के घर पर हमला हो रहा है और इजराइल के प्रधानमंत्री तो छोड़िए, उनके सिक्योरिटी एजेंसियों को भी कुछ पता नहीं चल पा रहा है, डिफेंस सिस्टम को भी पता नहीं चल पा रहा है। मोसाद जो इतना जो नामी जा, जान जो है इजराइल का जासूस है, उसको भी नहीं पता है कि कब क्या होने वाला है। तो ये स्थिति इजराइल के इस वक्त हो चुकी है कि अपने घर में नेतन्याहू बुरी तरीके से फंस चुके हैं। सीज फायर की लगातार कतर के जरिए अपील की जा रही है कि दोनों ही मुल्कों को सीज फायर कर देना चाहिए, लेकिन हिजबुल्लाह चीफ जो है उन्होंने कहा है कि सीज फायर तभी होगा जब उनके शर्तों को, उनकी बातों को मान लिया जाएगा। कुछ तस्वीरें दोस्तों भास्कर के हवाले से शेयर करते हुए जानकारी साझा की गई है कि ये ड्रोन इजराइल के डिफेंस सिस्टम को भेदने में कामयाब रहा है। सोचिए, इजराइल का डिफेंस सिस्टम भेद दिया गया है, ये खबर आ रहा है। हिजबुल्लाह का एक रॉकेट इमारत के नज़दीक गिरा जहां पर आग लगी है, इस बात की भी जानकारी, इस बात की भी पुष्टि की जा रही है। इजराइल का ये हाल है। यरूशलेम पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अगर बात की जाए दोस्तों तो सिक्योरिटी एक्सपर्ट का मानना है कि इजराइल को लंबी दूरी के मिसाइल को नाकाम करने से ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन कम दूरी के रॉकेट या फिर ड्रोन को पकड़ने में सुरक्षा सिस्टम पूरी तरीके से नाकाम साबित लगातार इजराइल के अंदर उनकी जो डिफेंस सिस्टम है वो फेल हो रही है। पिछली बार जब नेतन्याहू के घर पर ड्रोन से हमला हुआ था तब सिर्फ एक ड्रोन को मार गिराने के लिए इजराइल को चार लड़ाकू विमान और एक मिसाइल छोड़ने पड़े थे। ये हालत हो गई है इजराइल की। चार लड़ाकू विमान और एक मिसाइल हिजबुल्लाह के लिए निकाले गए थे ताकि नेतन्याहू का घर जो है वो सुरक्षित हो सके। डिफेंस एक्सपर्ट लिरन एंटेबी का कहना है कि ड्रोन काफ़ी कम ऊंचाई पर उड़ता है, उस वक्त उसे निशाना बनाना खतरनाक हो सकता है क्योंकि उसमें विस्फोटक भरे होते हैं, इससे घर और लोगों को नुकसान हो सकता है। इजराइल के एक सीनियर अधिकारी ने यह भी बताया कि अगर बड़े पैमाने पर ड्रोन या मिसाइल से हमला हो तो भी उसे निपटने के लिए इजराइल के पास पर्याप्त इंतजाम अब नहीं बचे हैं। उन्होंने कहा कि कुछ मिसाइल को तो रोका जा सकता है, लेकिन अचानक कई हमलों को रोक पाना आयरन डोम के लिए भी नामुमकिन हो चुका है। ये सब कुछ इजराइल के डिफेंस सिस्टम बड़े अधिकारियों का बयान है दोस्तों, जो भास्कर की रिपोर्ट में छपा है वो मैं आपको बता रही हूँ। कहा जा रहा है कि इजराइल ने 26 अक्टूबर को ईरान पर करीब 1000 मिसाइल से हमला किया था। इस हमले में ईरान की न्यूक्लियर साइट तेलघान दो को निशाना बनाया गया था। ये दावा अमेरिकी मीडिया वेबसाइट एक्सियो की रिपोर्ट के मुताबिक हाई रेजोल्यूशन सैटेलाइट तस्वीरों को तेलघान टू साइट ने पूरी तरीके से नष्ट हो जाने की पुष्टि की थी। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने इस न्यूक्लियर साइट पर अपना सिक्योर, जी हाँ, सीक्रेट न्यूक्लियर हथियार लैब बना रखा था। ईरान पिछले एक साल से यहाँ खुफिया तरीके से न्यूक्लियर हथियार तैयार करने की कोशिश कर रहा है। रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया अमेरिका के कि लैब के खात्मे से ईरान के न्यूक्लियर हथियार को विकसित करने का इरादा भी नाकाम हो चुका है। ईरान इससे पहले भी न्यूक्लियर बम बनाने की कोशिश कर चुका है। उसका न्यूक्लियर टेस्ट प्रोग्राम आदम दो हज़ार तीन में बंद हो चुका है। ये भी तेलघान टू बिल्डिंग में ही चल रहा था। ईरान पिछले एक साल में न्यूक्लियर हथियार विकसित करने की कोशिश लगातार कर रहा है। इसराइल और अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने इसका पता लगाया था। व्हाइट हाउस की ओर से ईरान ने अपनी न्यूक्लियर रिसर्च बंद करने की चेतावनी भी दी थी। ईरान ने इसे नज़रअंदाज कर दिया था। जी हाँ, व्हाइट हाउस की तरफ से ईरान को न्यूक्लियर प्लांट बंद करने की भी चेतावनी दी गई थी, तब ईरान ने इसे नज़रअंदाज कर दिया था। लेकिन अब कहा जा रहा है कि ईरान के पास उनकी सुरक्षा सिस्टम, डिफेंस सिस्टम इतनी ज़्यादा मजबूत हो गई है कि कोई भी उन्हें छेड़ने से पहले सौ बार सोचने की हिमाकत कर रहा है। ईरान इस वक्त दुनिया में सबसे शक्तिशाली जो है वो माना जा रहा है, वो शहर माना जा रहा है जहां पर उनके बहुत सारे हथियार जो हैं उनके खुद के ईजाद किए गए हैं, जिसके बारे में कई लोगों को, कई मुल्कों को पता तक नहीं है, खासकर इजराइल को पता नहीं, अमेरिका को पता नहीं। मुसाद लगाने के बावजूद भी, खुफिया एजेंसी लगाने के बावजूद भी उनको इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं पर्याप्त है। हालांकि ईरान अपने ऑपरेशन प्रॉमिस थ्री को सक्सेसफुली करने के लिए मुस्तैद बैठा हुआ है। हर पल जानकारी, हर पल रिपोर्ट सामने आती रहती है कि कैसे इजराइल पर हमला करने की योजना ईरान की तरफ से बनाया गया है, जिसका साथ हिजबुल्लाह और यमन, जी हाँ, यमन का जो संगठन है हूती विद्रोही, उसके ज़रिए जो है करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें अमेरिका को भी इस वक्त यमन की तरफ से भुगतना पड़ चुका है। उनके युद्धपोत को कैसे यमन के विद्रोहियों ने तोड़ा है, आप सभी को पता है। वो खबर भी मैंने आपको बताई है कि क्या हाल और क्या हश्र किया गया है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।